Hello everyone, what's up, this is Abhay Ranjan, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, एक और बेहद इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ आपके बीच में हूँ। एक और धमाकेदार टूल्स आपको समझाने वाला हूँ कि कैसे ये आपके रिसर्च प्रोसेस में, audience targeting में, कंटेंट क्रिएशन में मदद करेगा। तो आगे शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक डिस्कशन करना चाहता हूँ कि मेरे चैनल पे आप लोग वीडियो तो देख रहे हैं और ऑल नोटिफिकेशन भी बहुत अच्छे अमाउंट में लोगों ने जो सब्सक्राइब कर रखा है वो उन्होंने ऑन किया है, लेकिन जो नए सब्सक्राइबर हैं, जो नए लोग हैं जो वीडियो को देख रहे हैं, वो सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, यानी नॉट सब्सक्राइब है। 91% मैं डाटा देख रहा था। देखिए, कमाल का रिसर्च करता हूँ, बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए काफ़ी मेहनत भी करता हूँ। तो आप लोग सिर्फ वीडियो को देखें नहीं, थोड़ा सा इंस्पिरेशनल एक्टिविटी भी करें। आप लोग कोशिश करें कि चैनल पे कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ताकि मैं और भी रिसर्च करूं, क्योंकि मैं कोई इधर-उधर की चीज़ों पे वीडियो नहीं बना रहा हूँ, मैं हार्ड कोर लर्निंग पे वीडियो बना रहा हूँ। यानी इन टूल पे, इन वेबसाइट्स पे अगर आप काम करना सीखते हैं तो आपकी प्रोडक्टिविटी कई गुना बढ़ेगी। क्योंकि आप लगातार जो मेरे पिछ, पिछले वीडियो आप देखेंगे तो मैं बहुत सारे ऐसे ऐसे AI tool सिखा रहा हूँ जो आपके कंटेंट क्रिएशन को एक क्लिक में ऑटोमेशन मोड पे ला सकता है। तो अगर आप इस तरह के वीडियो से मोटिवेट हो रहे हैं, इंस्पायर हो रहे हैं, कुछ सीख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें। आज जो मैं आपको टूल बताने वाला हूँ बहुत ही उपयोगी टूल है। टूल का नाम है स्पार्क टोरो। यहाँ पे देख सकते हैं, इसके डैशबोर्ड में मैं लॉगिन हूँ। आपको गूगल पे जाके लिखना है स्पार्क टोरो और जो पहली लिंक आएगा उस पर क्लिक करना है। उसके बाद एक साइन अप प्रोसेस है। साइन अप प्रोसेस में आपको सिर्फ जीमेल आईडी से साइन अप कर लेना है। वो मैं एक्सप्लोर नहीं कर रहा हूँ क्योंकि बहुत ईजी स्टेप है, बहुत सारे वीडियो मैं इन चीज़ों को बताते ही गया हूँ। तो आपको when you get with the sign up process, आपको इस ये रिडायरेक्ट करके इसके डैशबोर्ड पे ले आएगा। यहाँ पे दो सेक्शन है जिस पे काम करना हम लोग को आना चाहिए और बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहला सेक्शन जो है वो है कि आप किसी भी वेबसाइट का बहुत अच्छे लेवल पे उनके ऑडियंस को रिसर्च कर सकते हैं। तो आपको उसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो audience research सेगमेंट है उसमें जाना है और यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक है सर्च विथ कीवर्ड और एक है विजिट दी वेबसाइट। तो अभी मैं वेबसाइट पे मैं कैसे यूज़ करना है वो सिखा रहा हूँ। यहाँ पे मैंने अपना यूआरएल दिया, यानी what I am going to do, I am going to research about the audience of Abhay Ranjan dot com. अब यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि two K people visit each month on this website, ऐसा ये नोटिफिकेशन आ रहा है। सिमिलर वेबसाइट का भी नोटिफिकेशन आ रहा है, कुछ कीवर्ड जो इससे रिलेटेड है उसका नोटिफिकेशन आ रहा है, कौन से जनरल ये जेंडर डेमोग्राफिक्स में ज़्यादा उनके ऑडियंस बन रहे हैं उनका ऑप्शन आ रहा है, फिर किस तरह के डीए वगैरह हैं साइट्स के जो इनके जैसा है उनका पूरा एक कंपटीटर का पूरा एक ओवरव्यू आ रहा है, और कुछ एडिशनल साइट भी आपको सजेशन में दे रहा है कि ये सब वेबसाइट भी सिमिलर है। उसके बाद जो सबसे मेन और अच्छा चीज़ मुझे लगा, तो ये कोई भी वेबसाइट पे आप काम करते हैं तो अगर आप वो आपका कंपटीटर है, आप चाहते हैं कि उसके जैसा आपकी वेबसाइट विजिट बने, उसके जैसा आपकी social media प्रेजेंस बने, उसके जैसा आपकी ब्रांडिंग हो, तो आपको ये समझना होगा कि उसका ऑडियंस सबसे ज़्यादा किस प्लेटफॉर्म पे you know समय व्यतीत कर रहा है, किस प्लेटफॉर्म पे काम कर रहा है। जैसे मैं एक चीज़ देखता हूँ कि बहुत सारे लोग ऑलरेडी बहुत सारा काम कर रहे हैं, डिजिटल में कंटेंट बना रहे हैं, टीम भी है, लेकिन उनको काम करना नहीं आ रहा है। इनफैक्ट उनको प्लेटफॉर्म सिलेक्शन नहीं आ रहा है कि किस प्लेटफॉर्म पे उनका एक्चुअल ऑडियंस मीट करेगा। और वो बिना काम का, मैं तो बहुत सारे कंपनीज में एज ए ऑडिट पे भी जाता हूँ तो मैं देखता हूँ कि दो-दो साल से पाँच-पाँच साल से लोग काम कर रहे हैं, लेकिन अभी तक वो ऑडियंस को नहीं पकड़े हैं। कुछ कीवर्ड जो उनके लिए काम करते हैं उस पर काम नहीं हुआ है, कुछ social media जो ब्रांडिंग है वो उस लेवल पे नहीं हुआ है। तो उसका एक सबसे जो आ, मतलब एक कमी है वो यही है कि आप आपको ये भी पता नहीं है कि आपका ऑडियंस किस प्लेटफॉर्म पे है। तो जैसे ये आपको एक रिसर्च में आपके जो भी कॉम्पिटिटर है या खुद की जो रिसर्च है उसमें ये ऑडियंस बताता है कि अगर आप इस तरह के वेबसाइट के ऑडियंस को देखना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको यूट्यूब पे सक्रिय होना पड़ेगा, यूट्यूब पे एक्टिव होना पड़ेगा, वहाँ पे कंटेंट बनाना पड़ेगा। फेसबुक के इस तरह का ऑडियंस मिल सकता है, इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप, लिंक्डइन, ट्विटर, कोरा। तो एक पूरा एक ग्राफ बताता है ये कि आप अगर जो इस तरह के नीचो बिजनेस पे काम करना चाहते हैं तो आपको हाईली एक्टिव कहाँ पे रहना पड़ेगा। तो यहाँ से आपको ये समझ में आएगा कि अच्छा इन प्लेटफॉर्म पे मुझे काम करना चाहिए, यहाँ से मुझे ऑडियंस मिलने की चांसेस ज़्यादा बनेगी। तो ये एक्चुअल वर्किंग होता है, मतलब digital marketing प्लान से हो, रिसर्च से हो, कंप्लीट एनालिसिस से हो, तभी रिजल्ट आएगा। और आप अगर जो दो चार लोगों को हायर कर लिए जिनको कुछ नहीं आता है, पैसे बचाने के लिए आप बहुत लो प्रोफाइल के लोगों को हायर कर लिए तो फिर रिजल्ट नहीं आएगा। आप दो साल, चार साल, पाँच साल भी काम करेंगे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और आपके जो कंपटीटर जो एक अच्छी प्लानिंग से काम कर रहा है, हो सकता है छः महीना एक साल में आपको कम्पीट करके आगे निकल जाए। तो ये चीज़ को समझना होगा। तो इस तरह के टूल आपको रिसर्च में बताता है। फिर ये बताता है कि किस तरह के ऑडियंस को फॉलो किया जाता है, इस इस पार्टिकुलर वेबसाइट के जो ऑडियंस है वो बाकी कहाँ कहाँ किन को फॉलो कर रहा है। तो ये भी है कि these are the you know competitors जिसको आप देख सकते हैं कि इनका क्या कंटेंट का फ्लो चल रहा है, किस तरह का कंटेंट ये बना रहे हैं, वेबसाइट इनका क्या है। तो ये सब बहुत कमाल का रिसर्च करके ये बताता है आपको। कुछ कीवर्ड का भी रिसर्च देता है कि कीवर्ड किस लेवल पे है और किस तरह के कीवर्ड आपको सजेस्ट में लेना चाहिए, तो वो भी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में सारी जानकारी देता है। फिर किस तरह के यूट्यूब चैनल लोग फॉलो कर रहे हैं, पॉडकास्ट कैसा फॉलो कर रहे हैं, कौन से सबरी रेडिट को फॉलो कर रहे हैं, जो जिस पार्टिकुलर वेबसाइट का आप रिसर्च कर रहे हैं वो भी यहाँ पे बताता है। तो काफ़ी डिटेल लेवल में आप इस पे जाके एक बार अपने अकाउंट क्रिएट करें और फिर विजिट दी वेबसाइट में जाके जो भी वेबसाइट का आप audience research करना चाहते हैं वो यूआरएल डालें, आप सर्च करें। तो ये मेथड जो है ये audience research का है। दूसरा मेथड है जो है स्टार्ट विथ कीवर्ड। अब इसमें आपको कोई भी जैसे पार्टिकुलर जो भी कीवर्ड है वो आपको टाइप करना होगा और फिर सर्च पे क्लिक कर देना होगा। जैसे आप सर्च पे क्लिक करेंगे तो उनसे रिलेवेंट जो वेबसाइट्स है उनका लिस्ट आ जाएगा और कितने लोग इस कीवर्ड को फॉलो कर रहे हैं ईच मंथ उसका लिस्ट आ जाएगा। इस कीवर्ड से मिलता जुलता और भी कीवर्ड क्या बन सकता है, उसकी क्या वॉल्यूम है वो भी आ जाता है, डेमोग्राफिक्स आ जाता है, तो कीवर्ड रिसर्च में भी ये आता है। और वेबसाइट्स जो ऑलरेडी इस कीवर्ड पे काम करके रैंक बनाए उनकी डोमेन ऑथोरिटी क्या है, तो ये चीज़ समझना होगा। You know if you are targeting keyword जिन पे मोस्ट ऑफ द वेबसाइट जिसकी डीए बहुत अच्छी है और आपका आप नई साइट है, तो आप कभी भी उस तरह के कीवर्ड पे फाइट करते रहेंगे, रिजल्ट नहीं आएगा और आने में समय लग जाएगा। तो आपको क्या करना चाहिए कि in that cases you need to go with some different keyword. कोशिश कीजिए कि एल एस आई कीवर्ड बनाइए या लॉन्ग टेल कीवर्ड बनाइए, ताकि आप अपने के ही अपने लेवल के ही डोमेन अथॉरिटी से फाइट करें। तो ये चीज़ आपको समझना होगा, इस पर कंप्लीट एनालिसिस होगा। मैं पहले भी बताया हूँ कि भैया जब तक आपको पता नहीं चलेगा कि मार्केटिंग कैसे होता है, आपका ऑडियंस कहाँ है, आप किस लेवल पे अभी एग्जिस्ट कर रहे हैं, आपका कंपटीशन किसके साथ है, तो रिजल्ट नहीं आने वाला है। तो ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है। फिर और भी वेबसाइट जो इस तरह के कीवर्ड को टारगेट कर रहे हैं उनका डीए क्या है, उनका you know estimate visit monthly कितना है वो भी यहाँ पे बताता है। फिर कुछ और भी वेबसाइट जो बहुत मतलब लो डीए पे भी अच्छा काम कर रहे हैं। देखिए ये ये जो हिडन जेम्स बताता है ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको मैं एक्सप्लोर किया हूँ। इसमें मुझे ऐसे ऐसे वेबसाइट्स मिलते हैं जो बहुत कम समय में इतनी बढ़िया तरीके से अपने आप को यू नो विजिट लेके आ रहे हैं, अपने वेबसाइट पे अपनी प्रमोशन कर रहे हैं। तो ये रिसर्च पार्ट है, ये आपको हो सकता है मतलब कई दूसरे टूल में नहीं नज़र आए, लेकिन यहाँ पे आपको हिडन जो जेम्स हैं या नहीं हिडन वेबसाइट्स जो परफॉर्म कर रहे हैं आपकी इंडस्ट्री में, उसकी जानकारी पूरा अच्छे तरीके से मिलेगी। फिर वही आपका अगर जो ये नीच है तो आपके लिए कौन सा प्लेटफॉर्म सबसे बेहतर है फॉर द कंटेंट क्रिएशन, वो यहाँ पे आपको सर्च देता है। तो शुरुआत ही ऐसे कीजिए, यू नो जैसे आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि आपका प्लेटफॉर्म, आपका ऑडियंस किस प्लेटफॉर्म पे एक्टिव है, वहाँ पे जाके कंटेंट बनाइए। तो ये यहाँ से निकल के आता है। फिर इसके बाद ये भी आता है कि आप कैसे आपके जो ऑडियंस हैं वो कौन-कौन सा इस कीवर्ड से रिलेटेड जो फॉलो करे वो कौन-कौन से अदर अकाउंट को फॉलो कर रहे हैं और किन के साथ ज़्यादा इंगेजमेंट कर रहे हैं। तो उनके कंटेंट को देखें, उनके सोशल मीडिया पोस्ट को देखें, उनके जैसा कंटेंट बनाने की कोशिश करें। फिर ये पूरा का पूरा कीवर्ड का आइडिया आता है कि किस तरह के कीवर्ड और भी आप टारगेट कर सकते हैं, जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, कुछ ट्रेंडिंग कीवर्ड का भी आइडिया देता है। जैसे can you expect digital M K T G course, ये भी कोई सर्च करता है, इसकी बारह हज़ार सर्चेज हैं। तो ये सब चीज़ बहुत अच्छे लेवल पे आपको इन टूल में मिलेगा और कमाल का चीज़ है। मतलब मैं तो कहूँगा कि हर वेब पेज, हर कंटेंट के लिए एक बार इस टूल पे आके रिसर्च कीजिए। आपके जो भी इस कीवर्ड से रिलेटेड लोग हैं वो कौन-कौन से यूट्यूब चैनल को फॉलो कर रहे हैं, कौन-कौन से पॉडकास्ट को फॉलो कर रहे हैं, कौन-कौन से सबरेडिट को फॉलो कर रहे हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आपको डाटा एनालिसिस करके देगा। बहुत यूजफुल टूल है, लेकिन ये सब आपको तब पता चलेगा जब आप Abhay Ranjan डॉट कॉम के साथ जुड़ेंगे, उनके यूट्यूब चैनल को फॉलो करेंगे, उनको social media पे फॉलो करेंगे, उनके ब्लॉग्स पढ़ेंगे, तब जाके आपको पता चलेगा कि डिजिटल में या AI में या प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग में, जनरेटिव AI में क्या नया चीज़ चल रहा है। तो काफ़ी कमाल का वीडियो, काफ़ी कमाल का रिसर्च मैं ऑलरेडी कर रहा हूँ, आपके लिए बहुत मेहनत करता हूँ। बीस बीस तीस तीस टूल्स को, वेबसाइट्स को डेली एक्सप्लोर करता हूँ ताकि बेहतर कंटेंट बनाए। तो छोटा सा आपका मोटिवेशन बहुत ज़रूरी है। चैनल के साथ जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। कोई भी कन्फ्यूजन रहता है, कोई भी अगर आपके कंटेंट क्रिएशन, आपके digital marketing, generative AI, prompt engineering, आपका कोई कंसर्न है डेडिकेटेड आपके लिए, पर्सनलाइज्ड आपके लिए, तो आप मुझे रीच कर सकते हैं। मैं आपके लिए जो बेस्ट ऑप्शन हो सकता है वो मैं आपको सजेस्ट करूँगा। तो आज ये के लिए इतना ही, आगे और भी इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ आऊँगा। चैनल के साथ बने रहें। Thank you for watching.